नमस्कार दोस्तो श्वागत हैं आपसे भी लोगों का एक बार फिर से दोस्तो कहते हैं कि कवन सुकाज कठीन जगमाही जो नहीं होई ताथ तुम पाही शंकट कटे, मिटेज स्ब पीरा, जो शुमरै हनुवत बल बीरा तो दोस्तो कल मंगलवार हैं और मंगलवार की दिन जबरजस्त पावारफुल किये जाने वाले उपाय बतारों वैसे हनवान जी महराज के चमतकार के बारे में बताने की जबरत नहीं दोस्तों हनवान जी मराज को माहा बीर कहा जाता है, इसके अंदर में अंगिनत सकती हैं और दोस्तों आने वाले कल्यूग के जैसे कल्प अंत होंगे दोस्तों इसके बाद हनुआ जीमराजी ब्रह्मकी झुपा ध्यों प्राप्ता करेंगे तो आज किस बीड़ो में मैं आप रुकों को बताऊंगा कि मंगलवार के दिन हनुमान जी मराज के कैसे पूजा करना चाहिए कोई आपकी विसेस मनो काम नहों तो किस पकार पूजा करने से हनुमान जी मराज प्रशन होंगे साथ इसाथ लौंकी माला की जबरजस्ता पावालफूर चमतकारिक उपाय बताऊंगा बिड़ो को ध्यान से देखना दोस्तों और हाँ अगर आब कोई समस्षा को लेकर के परसाने जैसे नकरात्मक सकती हैं करजे हैं ये फिर धन की आवा गमन रूख चुकी हैं तो ये बिड़ो भाया ब बलकि आब सब हमारे परिवार के हिस्से हैं तो हनुमान जी महराज रमायन का मुख्या पात्र भीया हनुमान जी महराज के सकती के बारे में ऐसा कोन वेक्ती हैं जो अंजान होगा सभी लोग हनुमान जी महराज के सकती को जानते हैं इनके बाहु बलको जनते हैं तो हनुमा सारे लोगों के मुख से ये शुना होगा कि भाया हनुमान चलिसा पढ़ने से लोग पागल हो जाते हैं अधूरे हनुमान चलिसा नहीं पढ़ना चाहिए हनुमान जी मराज की पूजा करने से ऐसा हो जाता है वैसा हो जाता है आपको घबराना नहीं दोस्तों हमने बारकी से ह बहुत बार गलती हुए हनुमान जी मराज की पूजा के दोरान लेकिन हनुमान जी मराज बहुत ही सरल है बहुत ही सौम्मे हनुमान जी मराज मैं तो कहूँ दोस्तों गर अब धर्म पीता मान करके हनुमान जी मराज की पूजा करे तो आपको उस मुकाम पे ले जा करके छोड पना नहीं की है हनुमान जी मराज बहुत ही सरल सौम में देंगता है जिस प्रकार सनी मराज की हिर्दे बहुत ही कोमल है उसी प्रकार हनुमान जी मराज की हिर्दे बहुत ही कोमल है दोस्तों और हनुमान जी मराज के बारे में कहा जाता है अस्ट सिद्धी नौ निधी के दात और वहाँ भया सबसे पहले कहना चाहूँगा कुमेंट बाक्स में अभी तक जैसी राम नहीं लिखें तो जैसी राम जरू लिखना, क्योंकि दोस्तों जहां पे राम नाम का उचाराण होता है, जी जगा राम नाम का जैकारो भया वहाँ पे हनमान जी मराज आकर के उपस्थ करजे से बहुत ही ज़्यादा परसाने दोस्तों करजे के भार से लदते चले जा रहे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहे हैं कि भीया हम करजे कैसे चुका हैं क्योंकि दोस्तों करजे एक ऐसा मनुष्या का सत्व हैं दोस्तों जीते जी मनुष्या को खोखला करते चला जाता तो भया तुल्सी के पत्रा लेना है कुन सी तुल्सी लेना है आपको राम तुल्सी लेना है वैसे हम दो तुल्सी के सबसे ज़्यादा पुजा करते हैं राम तुल्सी और स्याम तुल्सी एक मरुआ भी आता है दोस्ता और एक मिस्त्री तुल्सी भी आता है लेकिन आपको ल एक सो आठ तुलसी के पत्रह रामा तुलसी के पत्रा ले लिजे लेकिन भाइया भिस्पत द्यान यह रखना है बियाख damnер Duchamp में ज सेमग प Toby उन्ग पनीमग दिन तूलसी पत्र पर रखता चंदन से आपको राम लिखने हैं राम लिख करके दोस्तों आपको माला पिरो लेने हैं माला बना लीजे जैसे आप से बन पड़े वैसे आप माला बना लीजे अगर कोई कम मनोरत है जैसे करजे के भार से परसान हैं तो एक काम करना 21 तुलसिक पत्र पर राम लिक करके माला तयार कर लीज़े और ये माला किसी आज फास के हन्मान मंदीर के पास में जाना सवर्पतम तो हन्मान जी मराच के सिरी-चौनो में मात्य आपको तेकना है एक आपको सिरीफल भेंट कर देना और आपको अपने मनो कामना बोलते हुए आप अपने मनो कामना बोलना कि भगवान मैं ये निमित है तू आपको तुलसी पतर पर राम लिख हमाल आपको भेंड करू भगवान आप मेरे मनो कामना को पुन्ना करना यकीन मानिए दोस्तो मैं अपने दिल की बाद बता दिया हूँ जो मुझे ये ग्यान, शाधू संध से प्राप्त हुआ था वही ग्यान, आज मैं आप लोगों को अपने चैनल के मदम से बता देऊ, यकीन मानिए कोई शधारण उपाएने, बहुत बड़ा दिब्ब्य उपाए हैं, केवाल आप देखेंगे, दोस्तों, तीन मंगलवार की भ मंगलवार फिर तीसरे मंगलवार आपको तिन मंगलवार तक करना हैं अब दूसरा उपाय मैं आप लोगों को बताते चलता हूं आप में से बहुत सारे लोग यह पुछते हैं कि हनुमान जी मराज को कौन से पुस्पा बहुत प्री हैं क्या हम कमल की पुस्पा चढ़ा सकते ह ये फिर कमल की पुसपा की साथ सब्सक्राइब की पुसपा बहुत प्री हैं गेंदा की पुसपा अगर मंगलवार के दिन हनुमान जी मराज को भेड़ किया जाए तो हनुमान जी मराच के ही कनधो DHARMA ध्वज हैं दोस्तों इसले गेंदा की पुष्पा की कलर आप देखना ये भी बगवा कलर की होती है तो गेंदा की पुष्पा वैसे तो हनुमान जी मराच को बहुत प्री हैं लेकिन इनकी में कलर को भी देख करके बता दिया तो गेंदा की पुस्प अगर हनुमान जी मराज को कोई विसेस मनो कामना है तो वह मनो कामना बोलते वे कम से कम 21 से ले करके दोस्तों 59 या 108 गेंदा की पुस्प मनो कामना बोल करके परभुराम का ध्यान करके अगर मंगलवार के दिन हनुमान जी मराज को चड़ाते हैं तो ज अब ऐसा क्यों कि हनुमान जी महराज पूरे दिन भर रात्री काल होते तक प्रभु राम के सेवा में समरपित होते हैं और जब प्रभु राम के सेवा सुने थोड़ा बहुत समाय मिलते हैं दोस्तों अपने भकतों के पुकार सुनते हैं मैं ऐसा नहीं का रहा हूँ, ये दोस्तों बहुत सारे जो ज्यानी है, ज्यानी जन की ये मत हैं, तो अगर रात्री कालिन में, रात्री कालिन जैसे कि दोस्तों सढ़े 9, ये फिर 10 बजेग बाद अगर आप हनुमान जी मराज की पूजा करते हैं, आराधना करते हैं, चालीसा क की पुखार को सुनते हैं, क्योंकि दिन भर भीया हनुमान जी मराज प्रभूराम जी के सेवा में समर्पित होता है, चली कुछ और भी सेज जानकारी बता दू, इसके बाद मैं बिडियो के आँखरी में दो तिन और लोंग का इसे उपाया बताऊंगा, लोंग के मालक बहुत ही जादा लब कराएंगे, आपके दिन दुगनी, राध चोगनी तरक्की कराएंगे, और सभी प्रकार के समस्था से आपको यू ही उबार लेंगे, साथ ही साथ दोस्तों आप यकीन मानना, यू पाया करने के बाद आपके तरक्की आसमान चुमेंगी, तो मंगलवा जो को भी चुकाने में शमर्थावान नहीं होते, करजले बैठे होते हैं, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं, जो कि दोस्तों अपने पैर में स्वयम कुलहाडी मार करके बैठे हुए होते हैं, मैं उन्हीं लोगों को बताना चाहूंगा, मंगलवार की दिन भाया, कुछ विस माराज सभी प्रकार के मंगल, अमंगल को दूर करते हैं, तो भई आपको मंगल मजबूत करना है, अगर आपके मंगल मजबूत नहीं है, तो आप जितने भी परिश्रम कर लिजिए, धन, दावलत कभी कठा नहीं कर पाएंगे, इसे बलवान करने का तरीका भी बताऊंगा, मंगल हनवान जी महराज सही बलवान होते हैं, मंगल प्रभु संकर जी के ही अंस हैं, भगवन संकर जी के ये नित्र के अस्रुधारा से उत्पन हुए थे, तो मंगल वार के दिन पान खा करके जमीन पर न थूखे, ये मैं जान करी कई बार आप लोगों को बता चुका और अगर दोस्तो भूमी पर पान खा करके ठूखते हैं तो मंगल महराज बहुत ही नराज होते हैं और मंगल नराज होते हैं तो आपकी कुण्डी में मंगल गरक कमजोर होना शुरू हो जाते हैं। मंगलवार के दिन आप कर्जा दे सकते बाकी कर्जा किसी को जैसे कि आपको छुटका रहा पाना तो सामने वाले को जा करके उनके कर्जा लुटा सकते लेकिन मंगलवार के दिन आपको कर्जा ना तो लेना है ना आपको कर्जा किसी को देना है कर्जा देने से यह होता है दोस इसलिए मंगलवार के दिन आपने देखाओगा बढ़े जो साहु कार होते हैं जो ग्यानी जन होते हैं न तो करजे देते हैं न करजे लेटे इस इस बात कभी भी से ध्यान रखिएगा इसके बाद दोस्तों भूमी का इस दिन छेदन ना करें जैसे बहुत सारे हमारे किसान भाई हमारे ह मेरे चनल में जुड़े हुए हैं बहु पुदा इन्ना करना इसे मंगल दे बहुत ही नराज होते हैं चले अब उपाय की तरफ चलते हैं तो दुस्तों मंगल वार की दिन लौंग की माला का यह चमतकारी उपाय सिगर आपको बना देंगे धन्वान सभी प्रकार के आपके मनोरत को पुर्णा करेंगे नहीं होगा किस हैं तो देखें अगर हनवान जी मराज को बहुत बड़ी मनो कामना हैं चोटी नी जैसे कि करजे का भार रहे हैं जब धनसमंदी समस्ता है तो 21 आप लौंग की माला पहना सकते हैं लेकिन कोई बहुत ही बड़ी मनोरत हैं बहुत ही मनो कामना है तो 108 लौंकी फुल वाला पहनाना है तो इसे सनी पिड़ा से जीज दिन आप हनुआन जी माराज को पहनाएंगे आपके सनी के सढ़े साती चरम सीबा पहना दोस्तों तत्काल उसी टाइम हनुआन जी माराज को पहनाते ही मुखती मिल जाते हैं रात नौ बजेक बाद रात्री कालिन हनुमान जी मराज की पूजा करना क्योंकि हनुमान जी मराज प्रभू राम की सिवा से उस समय थोड़ा सा जब प्रभू राम भी स्राम करते हैं तो आपकी पुकार जल्दी सुनेंगे तो यह थोड़ा सा आप जो है कर सकते हैं बागी सी करना है एक काम करना मंगलवार की दिन हुड़ॵाला लोंग का माला पहनाने एक पाँजिए पाँज चर्णों में पांच बार टच करा करके वह ताविच फिर आप अपने गले में धारान कर लेना किसी भी प्रकार के नक रत्मक सकती भुद प्रित पिसाज तितर पितर जितने भी योनी हैं आपके बाल बाका नहीं कर पाएंगे इसके बाद भया कपूर में लॉंग डाल करके भ हन करते हुए शाद बार हनुमान जी मराज के स्री चर्णों में ये कपूर का आरती घुमाना है कपूर आपको घुमाना है इसके बाद इसे घुमाने कबाद साद बार जैसे हो जाई इसे ततकाल घर से बाहर निकाल देना मंदीर है तो मंदीर से बाहर निकाल देना उसी टा बल्वान है दोस्तों सुकर बल्वान ही होते धन दौलत नहीं मिल पाते हैं तो वह भी दूर हो जाते हैं यूपाय कर सकते हैं साथी साथ नकरत्मक सक्ति को भगाने के लिए अच्छु कूपाय हैं इसके बाद चड़ालाओं को नित्या 21 दिन तक खाने सी भी दोस्तों किसी न आपको पर में नकरत्मक सक्ति डाल दें वो भस्मा हो जाते हैं दोस्तों भूत ब्याधा होने पर लौंग जला करके किसी को भूत ग्रसीत करके रखें किसी को प्रेत पकड़के रखें आप में बहुत सार ऐसे हमारे चैनल में हमने देखें परसों की कोमेंड किये थें कि भ या रात रुके पता चल जाएगा तो भूद ब्याधा होता है दोस्तों तो जिसे लगती वही जान पाएगा इसके पीड़ा सनी भी होती जिसे सनी की पीड़ा सताती ने वही जान पाएंगे लोगों को क्या कुछ भी बोले जाते हैं तो भूद ब्याधा होते हैं तो लौंग छोटे बच्चे को बुरे श्वुप्न आरेам री होया थे जिसे कईसे लाइक जरूरों आरे आहितें कु सीघन कीते का सावया घॉ करना प mais